चलो बच्चा एक और नया सम जिसमें information हमें कुछ इस तरह दी गई है यहां दिया हुआ है find out the following sums यहां पे first term, second term, third term, fourth term and last term दी हुए तो आप बोलोगे सर हम SN की formula यूस्टो कर सकते हैं लेकिन हमारे पास वो नहीं है क्या N नहीं है तो आप बोलोगे सर N डूनने के लिए क्या करेंगे तो पहले तो हम लिख देते हैं A is equal to 1 D is equal to A2 minus A1 A2 जो है वो minus 2 A1 जो है वो आप लिखोगे यहां पे 1 यह minus 2 minus 1 तो minus 3 हो जाएगा यहां तक clear हो गया इसके बाद बच्चा आप बोलोगे सर अब क्या दिया हुआ है तो आप बोलोगे सर N हमारे पास पता है minus 236 तो यहां पे लिखेंगे A N is equal to A plus N minus 1 D A N की जगा आप minus 236 A की जगा 1 N की जगा आप बोलोगे सर वो तो ढूनना है कि टोटल यह sequence में यह AP में कितने number है आगे चलता है difference जो होगा वो minus 3 यहां पे 236 यहां पे आप लिखोगे आप 1 यहां पे आप करोगे तो चलो करी लेते हैं यह simple उस side ले जाता है तो यह minus 1 क्योंकि यह दूसरी side जाएगा N minus 1 into minus 3 आप बोलोगे सर यह 237 अभी इसमें plus करलो चेक करने के लिए 2 plus 3 plus 7 क्योंकि आप बोलोगे सर यह 3 से divisible है तो 3 plus 7 10 10 में 2 add करो तो 12 आएगा 12 आएगा वो 3 से divisible है तो हम कर सकते हैं तो minus 3 N minus 1 तो आप बोलोगे 237 तो 3 से करना है तो 3 7s are 21 होगा 27 यहाँ पे 9 तो आप बोलोगे यह 27 आजाएगा तो यहाँ पे आप बोलोगे 79 is equal to n minus 1 79 plus 1 80 is equal to n आजाएगा तो हमें वो पता चलगा है कि 80 यह term total जो यह sequence में यहाँ तक जो दिया हुआ है वो term 80 है इसका हमें total करना है formula 2 use कर सकते है SN is equal to n by 2 2a plus n minus 1 in 2d दूसरी formula है आप बोलोगे n by 2 a plus l लिख सकते है और a n भी लिख सकते हो तो यहाँ पे last हम नहीं लिखते तो हमें ऐसे भी a n भी लिख सकते है तो आप बोलोगे n जो है 80 by 2 a जो है वो 1 a n जो है वो आप बोलोगे सर यहाँ पे दिया हुआ है 236 यहाँ पे 40 235 multiply करोगे यह ध्यान में रखना यह minus होगा तो 9400 check कर लेता है 235 into 4 तो आप बोलोगे यह 20 यहाँ करोगे तो कितना हो जाएगा 4, 3, 2 12 में है आप बोलोगे सर add कितना करना है 2 तो आप बोलोगे set 14 यहाँ पे आप बोलोगे 8 और यह 9 हो जाएगा तो आप बोलोगे एकदम सही है सर यह 4 से किया था यहाँ 40 है तो 1, 0 बढ़ जाएगा और यहाँ minus की sign लग जाएगे simple है बच्चा समझ में आया बहुत simple है बस multiplication ध्यान से करते जाओ proper step रखते जाओ formula अप्लाइ करते जाओ answer आ जाएगा proper notebook में लिख लो बच्चा वीडियो अच्छा लगाओ बच्चा तो like, share, subscribe ज़रू करे और notebook proper maintain करना तो आपको बहुत helpful रहेगा उसके जैसा ही एक दूसरा समझ अब भी आप next हमने lecture में मतलब वीडियो में करेंगे